नमस्कार, प्रणाम, सत श्री अकाल। ईश्वर अल्लाह तेरे नाम, सबको सन्मत दे भगवान। ये हिंदुस्तान सब लोगों का है, ये कोई ना कहे कि एक ही का है, हिंदुओं का है, मुसलमानों का है, सबका है। इस देश के लिए बिस्मिल भी कुर्बान हुए हैं और भगत सिंह भी कुर्बान हुए हैं। इसलिए लोग कह रहे हैं मोदी जी ने कुछ नहीं किया, जनता कह रही है मोदी जी ने किया। आज मैं इस वीडियो को इसीलिए बना रहा हूँ कि मोदी जी ने क्या-क्या किया और जनता क्यों कह रही है कि नहीं किया। जनता नहीं कह रही है, बस वही 10 15 20 परसेंट लोग कह रहे हैं कि मोदी जी ने कुछ नहीं किया, जो जिनके पास विपक्ष में बैठने का भी जगह नहीं बचा है। हम भी ये चाहते हैं, देश भी ये चाहता है कि विपक्ष मजबूत कैटेगरी में आए, मोदी भी ये चाहते हैं कि विपक्ष मजबूत कैटेगरी में आए और आवाज़ उठाए, तो हम जो हमसे गलतियां हों वो सुधार किया जाए। लेकिन विपक्ष, जनता ने इतना तोड़ दिया कि विपक्ष रह ही नहीं गया इस दुनिया में कि विपक्ष इस देश में, दुनिया में तो नहीं कह सकते हैं, लेकिन देश में तो विपक्ष की कोई ऐसी बात नहीं रह गई कि दुनिया में, देश में कोई बात रखें तो जनता के सामने ये पहुंचे कि हाँ विपक्ष मजबूती के साथ कह रहा है, हम इसका समर्थन करें। लेकिन कोई बात ही नहीं है, कोई मुद्दा ही नहीं है, कोई मुद्दा नहीं रह गया कि विपक्ष। बात आती है राम जन्मभूमि अयोध्या की। अयोध्या में दोनों तरफ ये तालियां बजती हैं कि हमने ताला खुलवाया, हमने ताला खुलवाया, विपक्ष कह रहा है हमने ताला खुलवाया। अरे ताला तुमने खुलवाया था, 500 साल का मुकदमा चल रहा था, आपने उस पर क्या विचार किया? जनता ये पूछती है। आप बताइए, कमेंट आप कांग्रेस से हैं, सपा से हैं, बसपा से हैं, किसी भी पार्टी से हैं, राजनीतिक पार्टी से हैं, तो आप कमेंट करके बताइए कि आपने क्या किया। हम तो बता रहे हैं, हम कोई बीजेपी के वक्ता या लीडर या कोई नहीं है। मैं एक नागरिक हूँ। मैं उत्तर प्रदेश गोंडा ज़िले का एक छोटा सा कस्बा है इटियाथोक, ब्लॉक थाना सब इटियाथोक लगता है। उस, उसी कस, उसी थाने के क्षेत्र में एक ग्राम पंचायत शिवपुरिया पड़ती है, उसी में मैं रहता हूँ। एक ब्राह्मण परिवार से मैं विलीन करता हूँ। मैंने जो मेरी उम्र छत्तीस सैंतीस साल है, अट्ठारह साल का हुआ हूँ तब से मैं देख रहा हूँ। कांग्रेस भी दस साल मेरे नॉलेज में रही। मनमोहन जी की, जी का सरकार था, प्रधानमंत्री वो भी थे, लेकिन प्रधानमंत्री थे तो देश का एक प्रधानमंत्री हो और उसके हाथ से कागज़ बिल छीन कर और फाड़ दिया जाए, और वो भी लोकसभा में, कि हिंदुस्तान का सबसे बड़ा मंदिर ये मान लीजिए कि लोकसभा है, वहाँ कोई भी कानून वहीं पर पास किया जाता है, हर कानून को वहीं पास किया जाता है, हर कानून को पास करके और ये दे दिया जाता है कि और उस मंदिर में जहाँ देश की भविष्य लिखी जाए उस मंदिर में, और एक प्रधानमंत्री, आपके देश का प्रधानमंत्री सर्वोच्च पद का होता है, और उस प्रधानमंत्री के हाथ से कागज छीन कर फाड़ दिया जाए। आज कह रहे हो कि वो प्रधानमंत्री हैं, उनका इज्जत किया जाए। आपने कितना इज्जत किया था? आप उसी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष के बेटे थे उस समय, आपने कितना प्रधानमंत्री का इज्जत किया? आप भी नागरिक थे और एक नागरिक जो रोड पर चल रहा है वो भी था। इसलिए मैं ये बताने जा रहा हूँ कि मोदी जी ने क्या-क्या किया। इनको यही चीज़ अखड़ रही है कि मोदी जी ने गरीबों के लिए, बड़े बिजनेसमैन व्यापारियों के लिए नहीं किया, गरीबों के लिए डायरेक्ट इनडायरेक्ट जो कुछ दिया वो गरीबों के खाते में दिया। यही मोदी जी का सबसे बड़ा प्लस पॉइंट है। जनता इसीलिए कह रही है कि जो मोदी जी ने किया वो कोई नहीं किया, और जो मोदी जी करेंगे वो कोई नहीं कर पाएंगे। ये नहीं कोई कह रहा है, जनता ये नहीं कह रही कांग्रेस, बीजेपी, भाजपा, सपा, बसपा नहीं किया। जो मोदी जी ने किया वो कोई नहीं किया है और ना कोई कर पाएगा, ये कह रही है।
अब मैं बताने जा रहा हूँ कि मोदी जी ने क्या क्या किया। मोदी जी ने गरीबों को राशन, महामारी फैलने के समय में राशन सबसे मुख्य भोजन मिलेगा तो ज़िंदगी रहेगी। उन्होंने घर घर तक राशन पहुंचवाया। यही मोदी जी ने किया। मोदी जी गरीबों को उज्ज्वला योजना निकाल लिया और उज्ज्वला योजना के तहत गैस वितरण किया। हमारी महिल, हमारी बहनें, हमारी बेटियाँ, हमारी माताएँ खाना बनाती थी। गरीब बहनें, माताएँ खाना बनाती थीं, उनके आँखें खराब हो जाती थीं धुएँ से। बारिश के मौसम में तो सबसे ज़्यादा दिक्कतें पड़ती थीं गरीबों को। आज गरीब बारिश के मौसम में दोनों टाइम रोटी खा रहा है तो मोदी जी के देन से रोटी खा रहा है। विपक्ष कह रहा है गैस बहुत महँगा है, चार से चार सौ रुपये में गैस था। हाँ, हम ये मानते हैं पाँच सौ, चार सौ, पाँच सौ रुपये में गैस था। तब कालाबाजारी किसकी होती थी? वही सब्सिडी। सब्सिडी के लिए इतनी बड़ी कालाबाजारी नहीं होती थी। आप भी जानते होंगे कितनी बड़ी लाइनें थाने पर लगती थी, तब गैस जाके बाटला रात को ही जाना पड़ता था। बारह बजे रात को लाइन लगा दो तो शाम को पाँच बजे गैस मिलता था एक बाटला। एक एक हज़ार रुपये में गैस बिकते थे बाटले। आज एक हज़ार रुपये देकर आप सरकार के खाते में जा रहा है, आपको कष्ट है। कल चोर जो थे बीस परसेंट हमारे देश के, प्रदेश के राजनेताओं के सहभागी और सहयोगी जो थे वो चोर थे। उन्हीं को गैस पचास पचास बाटला, सौ सौ बाटला दे दिया जाता था। अब वो गरीब किसान जो बेचारे पुलिस को डरते थे, लाठी खाते थे, वो जब चोट खा जाते थे तो भागकर चले आते थे, एक ऐसा चलो खरीद लेंगे एक हज़ार रुपये में गैस। आज वही चीज़ नहीं हो रहा है, एक हज़ार रुपये में गैस नहीं बिक रहा है, इसलिए मोदी जी कुछ नहीं किए। लोग कह रहे हैं कि ब्लैक गैस नहीं बिक रहा है, इसलिए मोदी जी ने कुछ नहीं किया। दुकान से गैस मिल रहा है, सीधे चले जाइए दुकान पर, सौ दस बाटला, पाँच बाटला, दो बाटला, कोई भी लेना हो ले लीजिए। इसलिए मोदी जी कुछ नहीं किया। उज्ज्वला योजना से गरीबों को गैस दिया, इसलिए मोदी जी ने कुछ नहीं किया। गरीबों को राशन दिया, इसलिए मोदी जी ने कुछ नहीं किया। कृषि विभाग की मैं बात कर रहा हूँ, मैं एक कृषक भी हूँ, किसान हूँ, मैं कृषि विभाग की बात कर रहा हूँ। वही कृषि विभाग वही कृषि विभाग पहले लोग हर चीज़ पहले भी आता था, सब्सिडी मिलती थी, छूट मिलता था, लेकिन कोई ये बता दे कि 2014 के पहले मुझे सब्सिडी मिली हो तो बताइए। मिलता था, आता था पैसा, करोड़ों लाखों आता था, लेकिन लोग बस बड़े व्यापारी हैं जो नेताओं के चाटुकारता थे, चाटुकार कार्य कर रहे थे, उन्हीं को पैसा, उन्हीं कंपनियों में, फर्मों में पैसा ट्रांसफ़र करके और आधा नेता आधा फर्म खा के चले जाते थे। आज ये पैसा किसानों के खाते में डायरेक्ट, कोई भी यंत्र खरीदें, कोई भी चीज़ खरीदें, एक हज़ार आप देंगे तो पचास परसेंट आपके खाते में आ जाएगा। यही मोदी जी ने कुछ नहीं किया, गलत, बहुत गलत किया। ये बताइए कि आज के तीस साल पहले इन नेताओं के व्यवस्था में चले जाइए, इनकी क्या स्थिति थी तीस साल पहले और क्या स्थिति आज है, चले जाइए पीछे। यही मोदी जी ने कुछ नहीं किया। गरीब को पाँच लाख रुपए का कार्ड दिया, दवा का, आयुष्मान कार्ड, मोदी जी ने कुछ नहीं किया। हमारे गांव में मैं खुद उस चीज़ का गवाह हूं कि वो गरीब परिवार था जिसका इलाज हो गया केवल उसी कार्ड से, उसका खेत बच गया, उसके परिवार बिकने से बच गए। भाई परिवार है तो कुछ ना कुछ तो करना ही पड़ेगा दवा कराने के लिए। गरीब हैं, हमारे पास पैसा नहीं है तो हमें खेत बेचना पड़ेगा, घर बेचना पड़ेगा, गिरवी रखना पड़ेगा, बैंक से लोन लेना पड़ेगा, हर कार्य करना पड़ेगा, परिवार को बचाना है। मोदी जी ने उन गरीब परिवारों को वो चीज़ दिया कि आज उन परिवारों का खेत बिकने से, घर बिकने से, घर गिरवी रखने से बच रहा है। यही मोदी जी ने कुछ नहीं किया, योगी जी ने कुछ नहीं किया। यही चीज़ मैं आप लोगों से बता रहा हूँ और आगे भी वीडियो में ये बताऊंगा कि मोदी जी ने क्या किया और विपक्ष कह रही है कुछ नहीं किया, तो हम मान रहे हैं कि मोदी जी ने कुछ नहीं किया, लेकिन जनता मान रही है कि मोदी जी ने बहुत कुछ किया गरीबों के लिए। जय हिंद, जय भारत, भारत माता की जय, भारतीय जनता पार्टी।